तो मेरे भाई आज जैसा कि तुमने थंबनेल देखा है मेरा, उसको देख करके तुम्हारे दिमाग में कुछ सवाल उठ सकता है कि आखिर ये वीडियो किस बारे में है। मैं तुम्हें जानकारी के लिए बता देता हूँ कि आज मैं बनाने वाला हूँ रिप्लाई डे। मतलब यहाँ पर मैं कुछ कमेंट्स को लूँगा तुम्हारे और उन कमेंट्स का मैं रिप्लाई दूंगा। इसमें मैं ज़्यादा कमेंट्स को लेने नहीं वाला हूँ। इसमें कुछ ऐसे कमेंट्स हैं जिनको मैं कमेंट करके रिप्लाई करके बताने में तुमको समझ में नहीं आएगा, इस वजह से मैंने ये वाला वीडियो बनाया है। अगर तुमको इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं आ रहा क्योंकि ये one piece का कोई कंटेंट नहीं है, इसमें तुमको one piece को लेकर के बहुत सारी जानकारियां मिल सकती हैं, सो इसलिए ये वीडियो भी देखो। एक्चुअली मैं आज जो वीडियो आने वाला था वो था ब्लैक बियर्ड के पावर के ऊपर, लेकिन फिर मैंने सोचा इरादा चेंज कर दिया, क्योंकि यार तुम जानते हो मैं रेगुलर videos तो अपलोड कर रहा हूँ ना, तो तुमको ये वाला वीडियो कल मिल जाएगा, लेकिन आज के लिए इसको झेल लो। खैर मेरे भाई, मैं यहाँ पर सबसे पहला कमेंट जो कि छः घंटे पहले मुझे किया गया मेरे टॉप टेन वाले लिस्ट को लेकर के, जहां पर एक बंदे ने कमेंट किया जिसका नाम मैन है, क्या बकवास लिस्ट है, चॉपर और बेपो सबको अकेले ही संभाल लेंगे। देखो भाई, तुमने ये मजाक में बोला है या सीरियसली बोला है, मैं इसको मजाक में लूंगा। अगर तुमने ये सीरियसली बोला है तो तुम जाके ये वाला लिस्ट देखो। इस बंदे के हिसाब से ना भाई जॉय बाय नंबर वन पे, प्लस इस टॉप टेन लिस्ट में मंकी डी गार्प गायब है। और हाँ, एक और चीज, वाइट बियर्ड अपना इतना नीचे है लिस्ट में कि तुमको एक टाइम पे डाउट हो जाएगा कि भाई वाइट बियर्ड वर्ल्ड का स्ट्रॉन्गेस्ट मैन था या फिर वर्ल्ड का वीकेस्ट मैन था। तुम ये जाके ये वाला लिस्ट देखो, ये लिस्ट तुम्हारे लिए बना है। खैर भाई का मैं सेकंड कमेंट भी लेना चाहूंगा। one piece में एज के साथ स्ट्रेंथ पर फर्क पड़ता है और कोई भी कभी भी हमेशा नंबर वन नहीं रह सकता, बाकी ओडा ही जानता है कि कौन कितना पानी में है। ठीक है, चलो ओडा से ही पूछते हैं। S V S volume 82, वहां पर ओडा ने कहा था उन्हें जो ओल्ड पीपल अच्छे लगते हैं, प्लस one piece के वर्ल्ड में उन्होंने इस तरह से बनाया है कि यहाँ के जो ओल्ड पीपल्स है वो अपनी स्ट्रेंथ को मेंटेन करके रख सकते हैं। वहां पर मैंने सिल्वर रैली को नंबर नाइन पे रखा था शायद, और उस लिस्ट में मैंने इसलिए रखा था क्योंकि जब रॉजर ने क्रू को बंद कर दिया तो उसके बाद रैली ने कोई बड़ी तगड़ी फाइट नहीं लड़ी थी। इसी वजह से अभी का जो रैली है वो इतना पावरफुल नहीं है जितना वो अपने प्राइम टाइम पे हुआ करता था। प्लस अगर तुम वाइट बियर्ड की बात कर रहे हो तो वाइट बियर्ड एज के साथ वो वीक हो गया, तो वैसा सीन नहीं है। वाइट बियर्ड हद से ज़्यादा बीमार था, इसी वजह से वो इतना ज़्यादा बीमार हो चुका था कि वो अपने कॉन्कर हाकी को तक यूज नहीं कर पा रहा था। खैर मेरे भाई, तुमको समझ में आ गया होगा मैं क्या कहना चाहता हूँ। अगर तुमको डाउट अब भी रह गया तुम कमेंट कर सकते हो। नेक्स्ट कमेंट, ये वाला फाइनल कमेंट है और I know कि तुम ये वाला वीडियो देख रहे हो, मैं जिसका कमेंट का जवाब देने वाला हूँ। एमडी हारून, मैं तुम्हारी बात कर रहा हूँ। सबसे पहली बात मैं तुमको पहले ही बोल देता हूँ, मैं जो भी कहूँगा ध्यान से सुनना, मैं क्या कहना चाहता हूँ और समझने का कोशिश करना, अगर भगवान ने तुमको बुद्धि दिया है तो। भाई ये बंदा मेरे हर लाइव चैट पे कमेंट करता है कि Naruto is better than One Piece, plus Hunter x Hunter, AOT, Bleach, Black Clover, My Hero Academia, ये सब नारुतो के आगे कुछ नहीं है, फेरी टेल के आगे कुछ नहीं है। देखो मेरे भाई, सबसे पहले मैं तुमको बताना चाहता हूँ, वो जो होता नहीं है, जो एनिमे कम्युनिटी में एक टॉक्सिक नाम का बंदा होता है, वो भाई तुम हो सबसे पहले तो। भाई ये सबसे बड़ा रीजन, अगर ये तुम्हारा फेवरेट लिस्ट है, ये लोग तुम्हारे एंगल से नहीं है, तो तुमको इसको लेकर के ढिंडोरा क्यों पीटना? अच्छा एक और चीज बताना, तुमने कभी यहाँ पर इस लिस्ट में ड्रैगन बॉल को इंक्लूड क्यों नहीं किया यार? लिखो ना, ड्रैगन बॉल नारुतो के आगे कुछ नहीं है, क्यों हिम्मत नहीं है ना तुमको, लिख के दिखाओ। और हाँ ये चीज जाकर किसी विक्सर या फिर ड्रैगन हिंदी एक्स के कमेंट में जरा करके दिखाना, मैं जरा मान जाऊंगा कि तुम कितने बड़े नारुतो के फैन हो। यहाँ पे एक और चीज मैं लेना चाहूंगा, भाई ये बंदा हद से ज्यादा टॉक्सिक है और ये खुद हमारे one piece कम्युनिटी को कहता है कि one piece कम्युनिटी के लोग टॉक्सिक होते हैं। मैंने तुमको अभी तक कोई गालियां नहीं दी है, मैं तुमको एक एग्जांपल देता हूँ। अगर हमारा one piece कम्युनिटी का कोई बंदा जा करके, कोई one piece फैन जाके अगर कमेंट करता है ना, जो कि मुझे पता वो नहीं करेगा, क्योंकि हमारे जो जितने भी कम्युनिटी के लोग हैं ना, वो लोग सब एनिमे को जो है रिस्पेक्ट देते हैं, सभी को एक बराबर का मानते हैं, पर फेवरेट one piece है। क्योंकि यहाँ पे जितने भी लोग आते हैं ना, कोई ड्रैगन बॉल देखने के बाद one piece स्टार्ट करता है, कोई नारुतो देखने के बाद one piece स्टार्ट करता है। गिन के सिर्फ एक या दो परसेंट लोग ही होते हैं जो लोग one piece ऐसे सबसे पहला एनिमे ऐसे देखने के लिए स्टार्ट करते हैं, जैसे कि मैं था। और अगर वो लोग one piece को अपना फेवरेट एनिमे मानते हैं तो हमें उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। जैसे कि तुम नारुतो को अपना फेवरेट एनिमे मानते हो, नारुतो कोई शक नहीं कि वो एक मास्टरपीस है, लेकिन मेरे हिसाब से जिस दिन नारुतो शिपुडेन खत्म हो गया था, जिस दिन हिनाटा और नारुतो का शादी हो गया था, उसके बाद से मेरे लिए नारुतो खत्म हो गया था। मैं बोरुटो नाम का कोई एनिमे एग्जिस्ट करता, मैं उसको मानता ही नहीं। प्लस तुम एक रीजन बताओगे कि one piece की पेसिंग स्लो है। भाई नारुतो और बोरुटो में जिस तरह से फिलर्स है ना, मैं उससे अच्छा स्लो पेसिंग वाला one piece देखना ज्यादा पसंद करूंगा। नेक्स्ट चीज, Naruto is one of my favourite anime की लिस्ट में जगह बनाता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मैं जो है हर जगह जाकर के ढिंडोरा पीटता फिरूं कि Naruto is better than any other anime, जो कि तुम कर रहे हो। प्लस मेरे भाई, तुमने अगर नेक्स्ट टाइम से कमेंट किया है, मेरा सर चढ़ चुका है, मेरा गुस्सा चढ़ा दिया तुम यार, अब इतना ही रहने दो, ख़त्म कर दो। और हाँ एक चीज़ मैं कहता हूँ, तुम ये सब कमेंट क्यों कर रहे हो, क्या चाहते हो, इससे क्या मिल जाएगा यार, क्या साबित करना चाहते हो? यहाँ पे जितने लोग हैं ना, सबने नारुतो देख रखा है। भाई तुम लोग बताओ ना कमेंट में, क्या तुमने नारुतो नहीं देखा? सबने देख रखा है, कोई बड़ा बात नहीं है। उसके बाद ही तुम्हारा one piece फेवरेट हुआ होगा। बहुत लोग यहाँ पर ऐसे हैं जिनका one piece फेवरेट एनिमे नहीं है, लेकिन फिर भी वो लोग देखते हैं, क्योंकि यार वो उनका फेवरेट एनिमे के लिस्ट में आता है और उन्हें अच्छा लगता है वीडियो देखना, इसी वजह से देखते हैं। इसका मतलब ये थोड़ी है कि वो अपने फेवरेट एनिमे का लिस्ट का झाड़ता फिरे, भाई यहाँ वहाँ ढिंडोरा पीटता फिरे। एक और चीज, अभी तुमको जो मेरा बात सुनने के बाद तुमको गलत लग सकता है कि मैं तुमको जो गालियाँ दे रहा हूँ, लेकिन मैंने तुमको यहाँ पे कोई गालियाँ नहीं दी है, तुम देख सकते हो, दोबारा चेक कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर मैं एक चीज तुमको कहना चाहूंगा, अगर फिर भी तुमको यहाँ पे लगता है कि मैंने कोई बात गलत किया है, तो तुम एक काम करो, मेरा ये वीडियो उठाओ, ये वाला पार्ट ले जाके तुम अपने किसी ऐसे यूट्यूबर को दिखाओ जिसे तुम भगवान मानते हो, जो कि तुम्हारा फेवरेट यूट्यूबर होगा। प्लस यहाँ पे कंडीशन ये है कि वो बंदा one piece देखा हुआ होना चाहिए और नारुतो भी देखा हुआ होना चाहिए। उसके बाद उस बंदे को जा करके तुम ये वाला वीडियो दिखाओ और वो बंदा अगर कहता है कि मैंने यहाँ पे कोई गलत बात बोला है, मैं खुद माफ़ी मांगूंगा यार, मुझसे तुम बस उसका कांटेक्ट करवा दो। मैं जानता हूँ कोई बंदा किसी भी यूट्यूबर को अगर तुम ये वीडियो दिखाओगे और उसने अगर दोनों एनिमेस देख रखे हैं तो वो मेरी बात से एग्री करेगा, क्योंकि मैंने यहाँ पर दोनों एनिमेस को बुरा भला नहीं बोला है। मेरे हिसाब से दोनों एनिमेज ही बेस्ट है और one piece मेरा फेवरेट है तो है, क्योंकि मेरे एंगल से है, क्योंकि वो मेरा ओपिनियन है। नारुतो तुम्हारा फेवरेट है, इसको लेके मैं यहाँ वहाँ जाकर के ढिंडोरा क्यों पीटता फिरूं यार। भाई अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो मैं इस टाइप से कमेंट कर सकता था, भाई क्या आपने नारुतो देखा? अगर नहीं देखा तो आप नारुतो एक बार देख सकते हो, वो बहुत अच्छा एनिमे। मैं वहाँ पे कहता कि हाँ मैंने देख रखा है, उसमें कोई शक नहीं कि Naruto is a masterpiece. Plus यहाँ पर एक चीज़ है, मैं किसी एनिमे को आपस में कंपेयर नहीं करता। एक और चीज़ मैं कहना चाहूँगा, तुम मुझे फेरी टेल दिखाना चाहते हो, मैं दोबारा वॉच कर रहा हूँ, टेंशन मत लो, सेकंड चैनल पे मैं उसका रिव्यू डालूंगा। और हाँ वो चैनल भी सब्सक्राइब करके रखना, तुमको वीडियो मिल जाएगा। और हाँ तुम लोग भी इसको यार इग्नोर मारना शुरू करो, अगर ये इस टाइप के कमेंट मारता है इसको रिप्लाई देना बंद करो यार। इसका मैं कमेंट पढ़ पढ़ के तंग आ चुका हूँ, मैं इसको रिप्लाई देना भी पसंद नहीं करता। अ, ये बड़ा लास्ट रिप्लाई था, अगर इसको बुरा लगा तो ठीक है, नेक्स्ट टाइम से मैं नहीं देखना चाहता ये सब इस टाइप का कमेंट। यहीं तक था वीडियो, मेरा भी एनर्जी खत्म हो गया ये कमेंट पढ़ने के बाद। और अगर वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक मारो, चैनल सब्सक्राइब मारो और शेयर करने नहीं भूलूंगा, क्योंकि यार तुम लोग जानते हो इसमें कुछ जानकारी लायक नहीं था। तुम लोग दूसरा वीडियो देख सकते हो मेरा, अगर वो पसंद आता तो चैनल को सब्सक्राइब मार के बेल आइकन करना, साथ ही वो videos को शेयर कर देना। तो यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए बाय।